हेलो एवरीवन, चलिए बात करते हैं wrist Watch में digits को लेकर, numbers को लेकर। numbers के जो कलर्स होते हैं वो किस तरह से अफेक्ट करते हैं हमारी जो गेन्स हैं, हमारी जो लाइफ है उसको किस तरह से अफेक्ट करते हैं। देखिए, अगर तो आप एक ऐसी wrist Watch पहनते हैं जिसके digits, जिसके numbers या कह सकते हैं डैशेज और डॉट्स, उनका colour अगर वाइट है, अगर वाइट colour के आपके digits हैं आपकी watch में या क्लॉक में, तो ऐसे जो लोग होंगे उनको जो भी अपने जो एफर्ट्स हैं उनका जो रिजल्ट जो भी मिलेगा उसको इजीली एक्सेप्ट कर लेते हैं। जो मिला ठीक है, एक्सेप्टेंस होती है ऐसे लोगों के मन में। कुछ जो उनके एफर्ट्स होते हैं उनका जो रिजल्ट उनको मिलता है उनके प्रति ना तो लोग ऐसे कुछ खास रिजिड होते हैं, रिजिड भी नहीं होते हैं और कुछ प्रीमियम भी इनको नहीं मिलता है। जो मिलता है ये एक्सेप्ट कर लेते हैं। इनका जो सोचना होता है ऐसा ही होता है कि जो मिला ठीक है, एक एक्सेप्टेंस होती है। जो वाइट colour के digits या numbers अपनी wrist Watch में या क्लॉक में जिनके होते हैं। अब बात आती है जो ब्लैक colour के जो digits होते हैं, numbers होते हैं, वो क्या रिप्रेजेंट करते हैं। देखिए, ऐसे जो लोग हैं अपने गोल्स के प्रति, अपने टारगेट्स के प्रति रिजिड होते हैं। उनको वो चीज़ चाहिए ही चाहिए, कैसे भी चाहिए ही चाहिए। इस तरह के लोग होते हैं जो अपनी wrist Watch में या क्लॉक में ब्लैक colour के digits रखते हैं। अच्छा, वो कौन से लोग होते हैं जो अपनी wrist Watch में या क्लॉक में सिल्वर colour की digits या numbers या डैशेस या डॉट्स रखते हैं? ऐसे जो लोग हैं वो डिमांड नहीं करते हैं, लेकिन इनको बिन मांगे प्रीमियम थिंग्स, प्रीमियम एफर्ट्स जो भी इनके होते हैं, प्रीमियम गेन्स इनको हो जाया करते हैं, एक अच्छे गेन्स हो जाते हैं। एक तरह से इनको डिमांड करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ना तो इनको रिजिड होने की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन ये एक अच्छा गेन ये दिखाते हैं। Silver colour digits, silver colour numbers एक बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम बेहतर गेन शो करते हैं, बिना मांगे इनको मिल जाया करता है।
अब वो कौन से लोग होते हैं जो गोल्डन colour के digits या numbers अपनी wrist Watch में रखते हैं, या जिनके जो गोल्डन colour के डैशेस हैं, डॉट्स हैं, वो क्या रिप्रेजेंट करते हैं? देखिए, ऐसे जो लोग होते हैं इनको प्रीमियम चाहिए होता है। इस तरह के लोग सिलेक्टिव होते हैं, बहुत ही ज़्यादा चूजी होते हैं अपने गोल्स और टारगेट्स के प्रति। इनको जो भी चाहिए होता है प्रीमियम चाहिए होता है और इनको मिलता भी है। इनको इनके एफर्ट्स का जो रिजल्ट है प्रीमियम मिलता है। सिल्वर से ज़्यादा प्रीमियम colour है ये गोल्डन। ये मान के चलें कि गोल्डन जो digits हैं, numbers हैं, डैशेस हैं, डॉट्स हैं, ये सिल्वर से ज़्यादा गेन, ज़्यादा रिजल्ट, अच्छा रिजल्ट इनको मिलता है और ये डिमांड भी रखते हैं और इनको मिलता भी है। अब वो कौन से लोग होते हैं जो अपनी wrist Watch में जिनके जो डैशेस हैं या डॉट्स हैं वहां पर डायमंड्स होते हैं। अगेन डायमंड रिप्रेजेंट करता है वीनस को, शुक्र को। प्रीमियमनेस, इनको भी अपनी लाइफ में जो मिलता है प्रीमियम मिलता है। इनकी, इनका जो चुनाव होता है, इनकी जो चॉइस होती है प्रीमियम होती है और इनको प्रीमियम ही मिलता है। तो इस तरह से जो digits हैं, numbers हैं, डैशेस, डॉट्स काम करते हैं। बाकी डैशेस और डॉट्स के अपने अपने मीनिंग हैं, digits के साइज के, स्टाइल के डिफरेंट डिफरेंट मीनिंग हैं। कोई पर्टिकुलर जो स्टाइल है digit का वो कुछ कहता है और कुछ पर्टिकुलर स्टाइल कुछ कहते हैं। इनके साइजेस अलग-अलग कुछ ना कुछ अलग रिप्रेजेंट करते हैं, किसी ना किसी अलग चीज़ को शो करते हैं। तो आज तो बात हुई सिर्फ कलर्स को लेके कि कौन से कलर्स अगर digits में होंगे या numbers के होंगे या जो भी है तो उसमें क्या शो होता है, क्या रिप्रेजेंट करते हैं। मिलते हैं, बात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और टिप्स को लेकर। आज के लिए इतना ही। बाय।